नमस्कार दोस्तों, Future निवेश चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज का video खास उन लोगों के लिए है जिनकी पॉलिसी HDFC life insurance के साथ है। इस video की मदद से ना केवल वो घर बैठे-बैठे अपनी पॉलिसी स्टेटस जान पाएंगे, बल्कि पॉलिसी से रिलेटेड हर वो काम कर पाएंगे जिसके लिए उन्हें लगातार एजेंट या फिर ब्रांच को विजिट करना पड़ता था, वो भी केवल कुछ आसान स्टेप्स में। दोस्तों, इससे पहले कि हम video में आगे बढ़ें, video को लाइक ज़रूर कीजिएगा ताकि ये महत्वपूर्ण जानकारी हर उस व्यक्ति तक पहुंच पाए जिसको इसकी ज़रूरत है। और अगर आप इंश्योरेंस, फाइनेंस और इन्वेस्टमेंट से जुड़ी हुई नई जानकारी के साथ अपने आप को अपडेट रखना चाहते हैं तो चैनल को Subscribe ज़रूर कीजिएगा ताकि हमारी लेटेस्ट वीडियोस आप तक जल्द से जल्द पहुँच सके। दोस्तों, video के डिस्क्रिप्शन में और पहले कमेंट में ही आपको वो लिंक मिल जाएगा जो कि मैंने इस video में कवर किया है। केवल आपको उस लिंक को क्लिक करना है और इस तरह का स्क्रीन आपके सामने आ जाएगा। यहाँ पे लॉगिन पेज है जहाँ पे आप देख सकते हैं क्लाइंट आईडी पे डॉट लगा हुआ है। दोस्तों, मोबाइल नंबर से लॉगिन करना सबसे आसान होता है, इसलिए आप मोबाइल नंबर वाले डॉट पे क्लिक करें, अपना मोबाइल नंबर करेक्टली फिल करें और नीचे आपको पासवर्ड का ऑप्शन रहेगा। अगर आपको अपना पासवर्ड नहीं डालना है तो बेस्ट तरीका होता है कि आप यूज़ OTP as password के चेक बॉक्स में टिक डालें और सेंड OTP वाला बटन प्रेस करें। दोस्तों, जैसे ही आप सेंड OTP वाला बटन प्रेस करते हैं तो आपको मैसेज आता है कि the OTP has been sent to your registered email ID and mobile number. वहां जाके आप अपना OTP check करें। आपके पास तीन मिनट का टाइम रहता है कि आप अपना OTP enter the OTP received वाले बॉक्स में डालें और लॉगिन बटन को प्रेस करें। हमारे कई साथी ऐसे भी हैं जो कहते हैं कि इस मेथड से कई बार उनका ओपन नहीं हो पाता। अगर आपके साथ भी इस तरह का इशू आ रहा है तो आप फर्स्ट टाइम यूज़र के सामने जो रजिस्टर बटन है वहाँ पे क्लिक करें। इस तरह का पेज जो आपके सामने ओपन होगा, वहाँ पे आप अपना पॉलिसी नंबर डालें, डेट ऑफ बर्थ डालें और सबमिट बटन को जब आप प्रेस करेंगे तो आपको एक OTP आएगा। उस OTP को आपको इंसर्ट करना होगा। जैसे आप गूगल में एक सेट सीक्रेट क्वेश्चन करते हैं कि मेडन नेम या फिर आपका पेट नेम, इस तरह के कोई क्वेश्चन और उसके आंसर को सेट करके आप अपना नया पासवर्ड जनरेट कर पाएंगे। दोस्तों, जब भी आप पासवर्ड को सेट करें तो सारे जो रूल्स और इंस्ट्रक्शंस नीचे मेंशन्ड हों उसको फॉलो करके अगर आप पासवर्ड जनरेट करते हैं तो आपको इस तरह का मैसेज देखने को नहीं मिलेगा। बट लगभग 90% से भी ज़्यादा लोग मोबाइल नंबर मेथड से लॉगिन करने में सक्सेसफुल रहते हैं, इसलिए मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि पहले आप यही मेथड अप्लाई करें। अगर नहीं हो पाता है तो ही आप register as a new user वाले ऑप्शन में जाएं।
जैसे ही आप उस बटन को प्रेस करते हैं तो इस तरह का एक पेज सामने आता है जहां पे आपका एन ई एफ टी डिटेल्स को अपडेट करने को कहा जाता है। आप अपडेट लेटर वाले बटन को प्रेस करें। जैसे ही आप वो बटन प्रेस करते हैं तो आपके सामने इस तरह का पेज आएगा जहां पे आपका पॉलिसी नंबर, पॉलिसी का नाम, आपका प्रीमियम अमाउंट कितना है, सम एश्योर्ड कितना है और अगर आपका प्लान यूलिप प्लान है तो उसकी क्या fund value है, वो सारी जानकारी आपको सामने ही पॉलिसी समरी के रूप में दिख जाएगी। दोस्तों, अगर आप लेफ्ट हैंड टॉप कॉर्नर में देखेंगे तो वहाँ पे थ्री डैश बने हुए हैं। अगर आप उसको प्रेस करते हैं तो आपके सामने बाकी सारे ऑप्शंस भी खुल जाते हैं। कुछ इस तरह का दिखता है वो। वहीं पे अगर आप माय प्रोफाइल को क्लिक करते हैं तो आप वहाँ पे अपना पर्सनल डिटेल्स, अपना correction of name, permanent address अगर आप बदलना चाहते हैं, कम्युनिकेशन एड्रेस चेंज करना चाहते हैं, कॉन्टैक्ट डिटेल्स बदलना चाहते हैं, या अपना के वाई सी अपडेट करना चाहते हैं, या एन ई एफ टी डिटेल्स को अपडेट करना चाहते हैं, ये सभी चीज़ आप इस पोर्टल के थ्रू कर सकते हैं। नेक्स्ट हम आएंगे कि माय पॉलिसी के अगर आप कॉलम को प्रेस करते हैं तो वहाँ पे आपको आपकी पॉलिसी की समरी मिल जाएगी। अगर आप चाहते हैं कि आप अपनी पॉलिसी की नॉमिनी को बदलना चाहते हैं या अपॉइंटी को बदलना चाहते हैं, या आप ने अगर जॉइंट लाइफ पॉलिसी ले रखी है, यहाँ पे हस्बैंड और वाइफ रहते हैं, तो उसमें अगर आप कोई बदलाव लाना चाहते हैं तो ये सभी काम आप इस पोर्टल के थ्रू कर सकते हैं। हमारे कई साथी ऐसे भी हैं जिनकी प्लान की मैच्योरिटी आ जाती है बट उन्हें अभी भी नहीं पता होता कि कहाँ पे जाके वो अपना क्लेम करें। तो यहाँ पे इस पोर्टल में ही इन्होंने दे रखा है कि अगर आपकी पॉलिसी की मैच्योरिटी हो गई है तो आप मैच्योरिटी क्लेम वाले बटन को प्रेस करें। अगर आपकी ऐसी पॉलिसी है जहाँ पे मनी बैक या फिर इनकम आता है तो आप वहाँ जाके चेक कर सकते हैं कि अभी क्या करंट स्टेटस है। आइए अब हम ट्रांसैक्ट ऑनलाइन में आते हैं। यहाँ पे आपको ऑनलाइन पेमेंट का मेथड मिल जाएगा जिसके थ्रू आप अपनी पॉलिसी का प्रीमियम ऑनलाइन भी भर सकते हैं। कई ऐसी पॉलिसीज़ होती हैं जहाँ पे टॉपअप फैसिलिटी होती है जिससे कि आप प्रीमियम से अधिक प्रीमियम अगर भरना चाहें बेहतर रिटर्न्स के लिए वो कर सकते हैं, तो वो ऑप्शन भी आपको इस पोर्टल में दे रखा है। कई हमारे साथी हैं जिन्होंने यूलिप जैसे प्लान में निवेश किया है जहां पे फंड स्विचिंग और प्रीमियम रिडायरेक्शन करके वो अपने रिटर्न्स को बेहतर कर सकते हैं। तो ये फैसिलिटी भी पोर्टल में दे रखी है कि आपको कहीं और जाने की ज़रूरत नहीं है अपने फंड स्विचिंग करने के लिए या प्रीमियम रीडायरेक्शन करने के लिए। इस पोर्टल की मदद से आप घर बैठे बैठे ही अपना प्रीमियम रीडायरेक्शन और फंड स्विच कर सकते हैं। अगर आपको फंड स्विचिंग से किस तरह से आप अपनी पॉलिसी के रिटर्न्स को और बेहतर कर सकते हैं इस बारे में नॉलेज नहीं है तो ऊपर मैंने एक लिंक दे रखा है, वहाँ पे क्लिक करेंगे तो आप भी जान सकेंगे कि कैसे आप अपनी पॉलिसी में बेहतर से बेहतर रिटर्न्स कमा सकते हैं।
हमारे कई साथी ऐसे भी हैं जो कि पॉलिसी को सरेंडर कराना चाहते हैं, बट ये नहीं जानते कि surrender value कितनी मिलेगी, तो वो यहाँ पे जाके अपनी पॉलिसी की surrender value का अमाउंट भी देख पाएंगे कि अगर आज के डेट में वो पॉलिसी को कैंसिल कराते हैं तो उनको कितना अमाउंट मिलेगा, वो यहाँ वो आसानी से देख सकते हैं। दूसरा, फ्रीक्वेंसी चेंज। कई बार लोग प्रीमियम जब देते हैं तो वो एनुअली मोड पे देते आते हैं, बट कुछ ऐसी परिस्थिति हो जाती है कि इतना बड़ा अमाउंट वो एक साथ नहीं देना चाहते, बल्कि मंथली बेसिस में देना चाहते हैं। तो इस तरह का कन्वर्शन भी वो फ्रीक्वेंसी चेंज के ऑप्शन में जाके कर सकते हैं। अगर आप कस्टमर केयर के लगातार कॉल से परेशान हैं तो आप डीएनडी रजिस्ट्रेशन भी कर सकते हैं यहाँ से। आपके पास एक्टिवेट ऑटो डेबिट का ऑप्शन भी है, जिसकी मदद से अगर आप अपना पेमेंट मैन्युअली भरते आ रहे थे अभी तक, तो यहाँ जाके आपका ऑटो डेबिट ऑप्शन भी चालू हो जाएगा। केवल आपको कुछ अपना बैंक डिटेल्स, NEFT details भरने होंगे। नेक्स्ट हम आते हैं इंटरेक्शन हिस्ट्री में, जहाँ पे सर्विसिंग हिस्ट्री और पेमेंट हिस्ट्री है। अगर आपने इस तरह की कोई पहले रिक्वेस्ट की है पॉलिसी में नाम चेंज करने की या किसी और तरह की, तो यहाँ पे उसका हिस्ट्री आपको मिल जाएगा। और पेमेंट हिस्ट्री में कि आपने अभी तक जो प्रीमियम्स भरे हैं उस सब का स्टेटमेंट आपको यहाँ पे मिल जाएगा। ठीक वैसा ही एक कॉलम है ई स्टेटमेंट का, जहाँ पे यूलिप प्लान अगर आपने लिया है तो यूनिट स्टेटमेंट आपको जानना ज़रूरी होता है। एनुअल प्रीमियम स्टेटमेंट जो होते हैं आपको टैक्स फाइलिंग में भी काम आते हैं कि आपने जो प्रीमियम भरा है उसका पेमेंट रिसीप्ट हो गया, टीडीएस का सर्टिफिकेट हो गया, बोनस स्टेटमेंट हो गया। इस तरह के अगर आपको स्टेटमेंट्स चाहिए तो आप यहाँ से डायरेक्टली डाउनलोड कर सकते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे टूल्स एंड डाउनलोड्स हैं, जहाँ पे आप जाके सर्विस के फॉर्म्स और मेडिकल रिपोर्ट्स जो आपने पॉलिसी लेते वक्त दिए थे वो सभी डाउनलोड कर सकते हैं। दोस्तों यहीं पे अगर आप राइट हैंड कॉर्नर के टॉप में जाएंगे तो आपको बहुत सारे आइकन्स मिलेंगे, जहाँ पे कॉल वाले आइकन को अगर आप प्रेस करते हैं तो डायरेक्ट आप कस्टमर केयर से कॉल कर पाएंगे। अगर आप मैसेज वाले आइकन को क्लिक करते हैं तो आपका चैट बॉक्स चालू हो जाएगा, जिससे कि आप चैट सपोर्ट ले पाएंगे। वहाँ पे जो क्वेश्चन मार्क है उस तरह के पोर्टल को अगर आप समझ नहीं पा रहे कि कहाँ जाने पे आपको क्या मिलेगा, वो इन्फॉर्मेशन आपको रिटर्न फॉर्मेट में यहाँ पे मिल जाएगी। हालांकि मुझे लगता नहीं कि जिस तरह से हमने इस video में एक्सप्लेन किया है चीज़ों को, आपको उसकी ज़रूरत पड़ेगी। दूसरा बेल आइकन है, जहाँ पे नॉर्मल की तरह आपको नोटिफिकेशंस मिल जाएंगे। दोस्तों इसके बाद भी अगर आपके कोई डाउट्स रह गए हों तो नीचे कमेंट बॉक्स में डालिएगा, मैं अपनी बेस्ट कोशिश करूंगा कि आपके उस डाउट्स को सॉल्व कर सकूं। हमारे कई साथी ऐसे भी हैं जो कि video को पसंद तो करते हैं बट लाइक और Subscribe नहीं करते। गलत बात है। ऐसा जब आप करते हैं तो बाकी लोगों तक भी ये जानकारी जल्द से जल्द स्प्रेड होती है, जिससे कि वो भी आप ही की तरह राइट डिसीजन ले पाएँ। इसी के साथ मैं आप लोग सबसे विदा लेता हूँ। जय हिंद, जय भारत।